हेलो दोस्तों, Vijay Academy में आपका स्वागत है। आज मैं आपसे बात करूंगा 105वें संविधान संशोधन अधिनियम पे मैं आपसे बात करने वाला हूं इस वीडियो में कि 105वां संविधान संशोधन अधिनियम क्या है, इसमें किसको पावर दिया गया है, ये सब आपसे इस वीडियो में मैं बात करूंगा। तो काफ़ी मैं शॉर्ट में आपसे बात करूंगा ताकि आपको काफ़ी कम समय में इस टॉपिक पर अंडरस्टैंडिंग आ जाए। और ये अभी हाल ही में संशोधन हुआ है, तो देखिए इससे प्रश्न अगर अभी कोई सी भी प्री की एग्जाम होगी या कोई सी भी objective base MCQ base exam होगी तो वहाँ पर ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो चलिए बात करते हैं 105वां संविधान संशोधन अधिनियम है क्या। देखिए 105वां संविधान संशोधन अधिनियम ये क्या है अधिनियम, ये अधिनियम ने सबसे पहले क्या अधिकार दिया है कि अब केंद्र के साथ साथ राज्य सरकारें भी को भी यह पावर है कि वो क्या कर सकता है कि जातियों को ओबीसी की श्रेणी में डाल सकता है। देखिए जातियों को ओबीसी श्रेणी में डालने का अधिकार किसको मिल गया है, राज्यों को भी मिल गया। मतलब केंद्र के साथ साथ अब राज्य भी क्या कर सकते हैं, जो भी उनके पास राज्य में जो जाति है उसको ओबीसी की श्रेणी में डाल सकते हैं। तो देखिए ये जो सबसे पहले अधिनियम बना, इससे पूर्व ये क्या था, विधेयक था। तो कौन सा विधेयक था ये भी आपसे पूछा जा सकता है। तो एक सौ सत्ताईसवां संविधान संशोधन ये विधेयक था, जिसे लोकसभा से कब पास किया गया है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है जो लोकसभा से पूछा जा सकता है। तो देखिए लोकसभा से इसे 10 अगस्त 2021 को पास किया गया। राज्यसभा से कब पास किया गया था, 11 अगस्त 2021 को पास किया गया। ठीक है, दोनों ही डेट आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट है, डेट एग्जाम में पूछी जा सकती है क्योंकि ये जो अमेंडमेंट है मोस्ट टाइम पे अमेंडमेंट है। तो देखिए लोकसभा से 10 अगस्त 2021 को पास हुआ, राज्यसभा से 11 अगस्त 2021 को यह पास हुआ। उसके बाद क्या हुआ, राष्ट्रपति ने इसे अनुमोदन दे दिया, मतलब राष्ट्रपति ने अपनी इसे अप्रूवल दे दी। जब राष्ट्रपति ने अप्रूवल दे दी तो ये एक सौ सत्ताईसवां जो संविधान संशोधन क्या था, विधेयक था, ये क्या बन गया जब राष्ट्रपति ने इसे अपना अनुमोदन, एक सौ पांचवा संविधान संशोधन अधिनियम। तो देखिए इससे आपसे जो भी एमसीक्यू बेस्ड एग्जाम होगी उसमें क्या पूछेंगे कि जो राज्यों को भी मतलब पावर दिया गया है कि वो अपनी जातियों को ओबीसी की श्रेणी में डाल सकती थी, वो कौन सा संविधान संशोधन विधेयक है। जब वो आपसे एग्जाम में पूछे विधेयक तब आप एक सौ सत्ताईस वाला लगाएंगे, लेकिन अगर आपसे पूछ रहे हैं कि कौन सा संविधान संशोधन अधिनियम हुआ तो वो कौन सा एक सौ पांचवा है। अगर आपसे पूछ ले कि भैया लोकसभा से कब पास हुआ था तो 10 अगस्त को हुआ था। देखिए मैंने आपको तीन एमसीक्यू के टाइप बता दिए अभी तक, एक सौ एक सौ सत्ताईसवां संविधान संशोधन विधेयक पे पूछ लेगा या एक सौ पांचवें संविधान संशोधन अधिनियम पे, दो क्वेश्चन होगा। थर्ड आपसे पूछ सकता है कि लोकसभा से कब पारित हुआ, तो वही 10 अगस्त 2021 को। राज्यसभा से कब हुआ तो 11 अगस्त 2021 को। तो इसमें क्या है कि भैया आप जो भी राज्य हैं वो भी केंद्र के साथ साथ भी राज्य सरकारें भी क्या कर सकती हैं, जो भी उनके यहाँ की जातियां हैं उनको किस में डाल सकती है, ओबीसी की श्रेणी में डाल सकती है। इससे पहले क्या ऐसी व्यवस्था थी कि केंद्र के साथ साथ राज्य सरकारें भी ए, डाल सकती थी? तो हाँ, इससे पहले भी यह व्यवस्था थी कि जब भी पहले भी केंद्र प्लस क्या कर सकते थे, जो राज्य सरकारें थी वो डालने का उनको भी अधिकार था। परंतु क्या करा था, एक सौ दोवां संविधान संशोधन के द्वारा, एक सौ दोवें संविधान संशोधन जो कि कब हुआ था, 2018 में हुआ था। इसके द्वारा क्या हुआ था कि पावर जो राज्यों के पास था इसे केंद्र ने वापस ले लिया था और केवल और केवल किसके पास राइट चले गए थे, केवल केंद्र के पास ये राइट चले गए थे कि केवल केंद्र सरकार ही किसी जाति को ओबीसी की श्रेणी में डालना है या नहीं डालना, इसका निर्धारण कौन करती थी, केंद्र सरकार करती थी। ठीक है, तो आपको देखिए तीन से चार चीज़ें समझ में आ गई कि क्या हुआ इसका इतिहास में कि भैया पहले भी केंद्र के साथ साथ राज्यों को भी अधिकार था कि वो जातियों को शामिल कर सकती थी ओबीसी की श्रेणी में। फिर क्या करा, 2018 की बात करते हैं, 2018 में एक सौ दोवां संविधान संशोधन किया गया, जिसके द्वारा क्या हुआ कि जो राज्यों के पावर थे उनसे वो पावर वापस ले लिया और केवल और केवल केंद्र को यह पावर हो गया कि भैया वो ही किसी जातियों को ओबीसी में की श्रेणी में डाल सकती है या नहीं डाल सकती। फिर क्या हुआ, अभी 2021 की बात करें तो हम एक सौ सत्ताईसवां संविधान संशोधन विधेयक लाया गया, जो कि लोकसभा से 10 अगस्त को, राज्यसभा से 11 अगस्त 2021 को पास हुआ। और फिर यह संविधान और राष्ट्रपति की अनुमति के बाद देखिए जब राष्ट्रपति की अनुमति मिल जाती है तो ये विधेयक जो होते हैं क्या हो जाते हैं, अधिनियम बन जाते हैं। तो ये भी पूरी एक प्रक्रिया है, कभी आपको इसमें कोई डाउट हो तो आप कमेंट करके बिल्कुल बताइए, तो मैं इस पर भी वीडियो लेकर आऊँ। तो फिर एक सौ पाँचवां संविधान संशोधन ये अधिनियम बन गया। तो आपको ये पूरी पूरी मैंने चीज़ें बता दी। अब इसमें कुछ और बातें करते हैं कि भाई ये क्यों लाया गया। तो देखिए चाहे हरियाणा में जाट जाट हो या कर्नाटक में लिंगायत हो या फिर गुजरात के पटेल हो या फिर मध्य प्रदेश में भी ओबीसी को जो परसेंटेज को देने को लेकर ये पेंडेंसी है, तो ये सब कहीं ना कहीं इन सबको लेकर ये पावर लाया गया है केंद्र के द्वारा, ये संविधान संशोधन लाया गया। साथ ही साथ जो एक, एक और इसमें इंपॉर्टेंट बात है कि क्या जो 50% की लिमिट थी जो इंदिरा साहनी के बाद में निर्धारित की थी, क्या वो लिमिट चेंज हुई? तो नहीं, वो लिमिट अभी 50 की 50% ही है। देखिए एक सौ पाँचवें संविधान संशोधन अधिनियम के अधिसूचित होने से केंद्र के साथ साथ राज्यों को भी पिछड़ी जातियों की सूची तैयार करने का अधिकार एक बार पुनः प्राप्त हो गया गया हो गया है। देखिए पूर्व पूर्व की अगर हम व्यवस्था की बात करें, पूर्व वर्षों में केंद्र व राज्य केंद्र शासित क्षेत्र दोनों ही ओबीसी की अलग अलग सूचियां बनाते रहे थे, किंतु 2018 में 102वें संविधान संशोधन के द्वारा संसद को ही अधिकार दिया गया था। देखिए ये मैंने आपको सारी बातें बता दी और आप अच्छे से समझ पा रहे होंगे। अभी देखिए चाहे वो महाराष्ट्र महाराष्ट्र में मराठों वाला हो, ओबीसी में शामिल करने का मुद्दा हो, या फिर तो इस पर क्या हुआ था, महाराष्ट्र का जो हाई कोर्ट था उसने रोक लगा दी थी। यहाँ पर सर्वोच्च न्यायालय ने देखिए यहाँ पर एक ये भी बात आपकी देखिए जो सर्वोच्च न्यायालय ने देखी क्या महाराष्ट्र में मराठों को ओबीसी में शामिल कर आरक्षण प्रदान करने के लिए राज्य सरकार के फैसले पे क्या करा था, रोक लगा दी थी। साथ ही साथ अगर हम देखें कि जो इस अधिनियम संशोधन के चलते किन में फायदा हो सकता है, तो देखिए जो अब चाहे हरियाणा में जाट हों, एक सौ दोवें संविधान संशोधन से देखिए हरियाणा में जाट हों या गुजरात के पटेल और लिंगा कर्नाटक में लिंगायत समुदाय, इन सभी को जो ओबीसी की श्रेणी में संबंधित राज्य सरकारें शामिल नहीं कर पा रही थी एक सौ दोवें क्योंकि किसके पास पावर चला गया था मैंने आपको बता दिया। एक सौ दो के कारण क्या हुआ था, केंद्र सरकार के पास चल पावर चला गया था। तो ये जो राज्य सरकारें थी ये क्या कर रही थी, ये भी शामिल करना चाहती थी ओबीसी के श्रेणी में, पर ये शामिल नहीं कर पा रही थी, चाहे वो हरियाणा में जाट हो, गुजरात के पटेल हो या कर्नाटक के लिंगायत। अब एक सौ पाँचवां संविधान संशोधन क्या हो गया कि भैया केंद्र के साथ साथ राज्य भी शामिल कर सकते हैं, तो अब इनको ये बेनिफिट हो गया है। ठीक है, ये देखिए एक सौ पाँचवें संविधान संशोधन अधिनियम के चलते राज्य सरकारें अपने राज्य की परिस्थितियों के अनुरूप ओबीसी श्रेणी में डाल सकें। तो आपको देखिए पूरा पूरा कंसेप्ट मैंने आपको क्लियर कर दिया है। फिर भी कोई डाउट हो तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। और जो आरक्षण की अधिकतम सीमा अभी भी कितनी बरकरार है, पचास परसेंट ही बरकरार है। तो आपको अब ये पूरा पूरा जो वीडियो था कैसा लगा, अगर ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगा हो तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर कर दीजिए। और कुछ भी आपको डाउट हो तो कमेंट करके जरूर पूछिए। और अगर अभी भी आपने विजय एकेडमी के चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द विजय एकेडमी को चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए आज के वीडियो में बस इतना ही था। विजय एकेडमी के साथ बने रहने के लिए धन्यवाद।